हेलो एवरीवन, हम इस वीडियो में सीखेंगे कि कैसे अपने विंडो 10 और 11 ऑपरेटिंग सिस्टम पर फ्री VPN कनेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले Windows आइकन पर क्लिक करके सेटिंग ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर नेटवर्क और इंटरनेट सेटिंग ऑप्शन पर जाना है। अब VPN ऑप्शन पर क्लिक करें और डिफॉल्ट में देखेंगे कि यहाँ एडवांस ऑप्शन में मीटर नेटवर्क और रोमिंग को VPN परमिशन दें। न्यू VPN को ऐड करने के लिए ऐड ए VPN कनेक्शन पर क्लिक करें और यहाँ पर VPN प्रोवाइडर का ऑप्शन होगा। डिफॉल्ट में विंडो बिल्ट इन ऑप्शन है, इसे चूज करते हैं। अब कनेक्शन का नाम देना होगा, यहाँ पर मैं VPN book नाम देता हूँ। अब सर्वर का नाम और एड्रेस देना होगा। इसके लिए अब क्रोम ब्राउजर या कोई भी ब्राउजर को ओपन कर सकते हैं और सर्च बार में VPN book टाइप करेंगे। फर्स्ट वेबसाइट VPN book पर चले जाना है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप VPN book की वेबसाइट पर जा सकते हैं। यहाँ पर फ्री VPN ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। अब थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हैं तो फ्री PPTP VPN में आपको अदर कंट्री के सर्वर एड्रेस और कंट्री का नाम शो होगा। तो यहाँ से हम कोई भी कंट्री को चूज कर सकते हैं। मैं यूएस VPN के सर्वर एड्रेस को कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ दिए गए यूजर नेम और पासवर्ड का यूज करके VPN कनेक्ट कर सकते हैं। VPN टाइप में PPTP ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और type of sign in information में user name and password select करते हैं। तो मैं यूजर नेम और पासवर्ड को भी कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। अब इस VPN book पर लेफ्ट क्लिक करके इस VPN को कनेक्ट कर लेता हूँ। फर्स्ट टाइम में नहीं होने पर सेकेंड बार ट्राई करें, कनेक्ट हो जाएगा। ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।